You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always.
तो कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। यहाँ पर मैं एक मांगा एक्सप्लेन करने वाला हूँ, जो कि एक बीएल मांगा होने वाला है, यानी बॉय लव वाला मांगा होने वाला है। अगर आपको इस तरह का मांगा पसंद है तो आप जो है इसे देख सकते हैं और वीडियो को लाइक और comment कर सकते हैं। अगर आपको पसंद नहीं भी है तो वीडियो को लाइक करें और मिलते हैं अगले वीडियो में। तो चैप्टर के स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर एक एमएमए फाइट हो रही होती है और जो फाइट करने वाला होता है वो जो नाम का एक लड़का होता है, जो कि बहुत ही अच्छा फाइट कर रहा होता है। वो अपने अपोनेंट को बुरी तरह मार रहा होता है, जिससे हमें पता चलता है कि ये आसानी से जीतने वाला है। इस फाइट के लिए उसने बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिस करी है, इसीलिए वो इस फाइट को बड़े ही आसानी से जीत जाता है और अपने अपोनेंट को नॉकआउट कर देता है। नॉकआउट मतलब मैच के बीच में ही उसे पूरी तरह ख़त्म कर देना, मारता नहीं है बट बेहोश कर देता है। इसी तरह ये मैच को जीत जाता है। हम देखते हैं कि इसका मैच जो होता है, एक लड़का बस के अंदर बैठकर अपने फ़ोन में देख रहा होता है। इस लड़के का नाम किम होता है, जो कि एक थेरेपिस्ट है, जो मन ही मन ये सोच रहा होता है कि जो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और वो बहुत ही अच्छी फाइट कर रहा है। वो उसके पास ही जा रहा होता है आज के दिन, क्योंकि उसे एक थेरेपिस्ट है तो वो थेरेपी देने के लिए जा रहा है, क्योंकि वो एक अच्छा मसाज करता है। जैसा कि आपको पता है, हर फाइटर को एक मसाज की ज़रूरत होती है, जिसके लिए ये यहाँ पर आया होता है। वो बहुत ज़्यादा डर रहा होता है, बहुत ज़्यादा नर्वस होता है, तो वो यहाँ पर एक दवाई को खा लेता है और फिर वो नॉक करता है गेट को, बट अंदर से कोई नहीं आता है। इसीलिए वो डिसाइड करता है कि वो खुद ही गेट को खोलेगा और अंदर जाएगा। गेट को खोलने में भी उसे बहुत ज़्यादा डर लग रहा होता है। हम देखते हैं कि वो बहुत ही आराम से उस गेट को खोलता है और कहता है कोई है यहाँ पर, बट वो देखता है कि अभी भी जो जो है रिंग के अंदर है और रिंग के अंदर वो बहुत ही ज़्यादा फाइट कर रहा है और वो अपने अपोनेंट को बुरी तरह से मार रहा है। वो देखता है कि चारों तरफ ब्लड फैला हुआ है। वो फाइट को देखकर फोन में ही बहुत ही ज़्यादा चौंक गया था। अब वो इस फाइट को रियल में देख रहा है। हम देखते हैं कि हमेशा की तरह यहाँ पर जो जो है उसे बुरी तरह मारता है और उसे नॉकआउट कर देता है। बहुत ही एग्रेसिव फाइट करता है यहाँ पर जो। यहाँ पर उसका कोच रोकने का उसे ट्राई करता है, बट वो रुकने वाला होता नहीं है। तभी हम देखते हैं कि यहाँ पर जो जो होता है उसका ध्यान यहाँ पर किम के ऊपर चला जाता है और किम यहाँ पर बहुत ज़्यादा घबरा जाता है। वो उसे देख रहा होता है और पूछता है कि तुम मेरे फाइट के बीच में कैसे आ गए, तुम यहाँ पर नए हो, कौन हो तुम, बताओ मुझे। किम यहाँ पर बोल नहीं पाता, उसे अपने सामने देखता है तो तभी हम देखते हैं उसका मैनेजर यहाँ पर भागते हुए आता है और कहता है ये आपका थेरेपिस्ट है। जो कहता है मैंने इसे कभी देखा नहीं है। तो यहाँ पर वो कहता है कि ये जो है नया लड़का है। जो कहता है कि पुराने वाला कहाँ पर गया, तो मैनेजर कहता है आपको याद नहीं है क्या, अपने पिछली बार उसे मारकर यहाँ से भगा दिया था। किम जो होता है मैनेजर की बात सुनकर बहुत ज़्यादा डर रहा होता है। वो सोचता है कहीं ये भी मुझे ना मारने लग जाए, मुझे तो बहुत ज़्यादा डर लगता है। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर मैनेजर स्माइल करता है और उसे कहता है डरने वाली कोई बात नहीं है, अगर तुम जब तक इसे परेशान नहीं करोगे ये तुम्हें कुछ नहीं करेगा। फाइटर को कौन ही परेशान करता है, बस फाइटर के मूड पे होता है, उसे तुम्हें मानना है या फिर नहीं मानना है, तो वो समझ जाता है। फिर हम देखते हैं वो यहाँ से जाने लग जाता है। मैनेजर खुश हो जाता है और उसे कहता है ऑल द बेस्ट. किम यहाँ पर जो होता है बहुत ही ज़्यादा डरा होता है और मन ही मन सोच रहा होता है कि मुझे बहुत सारे लोगों के पैसे वापस करने हैं, बट मैं कर नहीं पा रहा हूँ, इसलिए मुझे ये जॉब करना पड़ेगा, बेशक ये मुझे मारे या कुछ भी करे। किम यहाँ पर रूम के अंदर आ जाता है, जो कहता है मुझे बहुत ही ज़्यादा पसीना लग रहा है तो मैं अपने कपड़े को उतार रहा हूँ। वो सभी कपड़े को उतार देता है। किम यहाँ पर शर्मा जाता है। किम उसे बहुत ही ध्यान से देख रहा होता है। फिर हम देखते हैं कि जो यहाँ पर लेट जाता है और वो यहाँ पे कहता है किम कि आपको किसी तरह की प्रॉब्लम तो नहीं है, तो जो कहता है जो तुम्हें करना है वो करो। फिर हम देखते हैं कि वो यहाँ पर ऑयल लेता है और उसके बॉडी पर लगाना स्टार्ट कर देता है। साथ में वो सोच भी रहा होता है कि इसकी बॉडी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, बहुत ही ज़्यादा हार्ड है और मैंने आज से पहले ऐसी बॉडी नहीं देखी, और साथ में ये बहुत ही ज़्यादा हैंडसम भी है। अब उसका हाथ गलती से उसके पैरों के पास स्लिप होकर कहीं और चला जाता है, जिसकी वजह से हम देखते हैं कि वो उसे लात मार देता है और कहता है ये सब तुम क्या कर रहे हो। किम यहाँ पर डर जाता है। वो कहता है मुझे माफ़ कर दो, मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती से हो गया। फिर यहाँ पर वो बहुत ही ज़्यादा माफ़ी माँगता है और वो सोचता है कि मैनेजर ने मुझे कहा था कि अगर मैं इसे नर्वस करूँगा तो ये मुझे मारेगा। ये सोचकर वो रोने लग जाता है। हम देखते हैं जो यहाँ पर कहता है कोई बात नहीं, इसमें रोने वाली कोई बात नहीं है, तुम दोबारा से स्टार्ट कर सकते हो, बट इस बार ध्यान से करना। हम देखते हैं कि वो दोबारा से बॉडी मसाज करना स्टार्ट कर देता है। इस बार वो बहुत ढंग ढंग से मसाज कर रहा होता है, बहुत ध्यान से कर रहा होता है। तभी कुछ देर हो जाता है और उसका टाइम ख़त्म होता है। हम देखते हैं जो यहाँ पर उठता है और वो कहता है कि तुमने बहुत अच्छा मसाज किया, इतना भी बुरा नहीं था। फिर यहाँ से किम जो होता है वो जाने लग जाता है और वो यहाँ पर जो जो होता है वो उसे देख रहा होता है। वो कहता है ठीक है तुम अब चले जाओ। यहाँ पर हम देखते हैं कि कुछ हफ्ते गुजर जाते हैं और कुछ हफ्ते बाद भी यहाँ पर जो का कॉल नहीं आता किम के पास कि उसे दोबारा मसाज लेना है या फिर नहीं लेना। बट किम को तो पैसे चाहिए ही थे, इसलिए वो बहुत अलग अलग काम करने लग जाता है। जैसे वो पेट्रोल पंप में काम करता है, एक बार क्लब में काम करता है और साथ में एक शॉप के अंदर भी काम करता है वो पैसे के लिए। वो यहाँ पर शाम को घर जा रहा होता है। रास्ते में वो सोच रहा होता है कि किम ने मुझे कभी कॉल नहीं किया, हो सकता है कि उसे मेरा मसाज पसंद नहीं आया हो। और साथ में वो ये भी सोचता है कि मैंने बहुत अलग अलग जगहों पर काम किया, जैसे कि उसने एक साथ डॉक्टर के पास काम किया था, डॉक्टर ने उसके साथ बुरा व्यवहार करा, यानी बुरे काम किए उसके साथ, तो वो वहाँ पर छोड़ के आ जाता है। फिर वो आगे जाता है तो देखता है कि कुछ बंदे वहाँ पर खड़े होते हैं, जिन्हें देखकर वो डर जाता है, क्योंकि इन बंदों ने इसे पास्ट में बहुत ही ज़्यादा पीटा था, इसलिए वो रास्ता चेंज कर लेता है ये सोचकर कि कहीं ये दोबारा ना पीटे मुझे। फिर वो जो है यहाँ पर एक रेस्टोरेंट में जाता है और वहाँ पर खाना मंगा कर खाने लग जाता है। वो यहाँ बैठकर सोचता है कि आजकल वर्ल्ड में कोई भी जगह मेरे लिए सेफ नहीं है, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं आगे क्या करने वाला हूँ। वैसे तो मुझे पैसे की बहुत ही ज़्यादा नीड है, पर उसके लिए मैं करूँ क्या। तभी उसका फ़ोन वाइब्रेट होता है, वो फ़ोन को उठाता है। फ़ोन पर कोई और नहीं, जो ही होता है, जो यहाँ पर कहता है क्या तुम मेरा मसाज करने के लिए आ सकते हो, क्योंकि मेरे जो है नेक्स्ट टूर्नामेंट कल ही होने वाला है, तो तुम्हें आज रात को ही आना पड़ेगा। यहाँ पर वो कहता है कि आज बहुत ही रात हो चुकी है, तो मैं कल आऊँगा। तो वो कहता है कि मैं तुम्हें एक्स्ट्रा ओवर टाइम देने के लिए तैयार हूँ, मैं तुम्हें $500 एक्स्ट्रा दूंगा। यहाँ पर वो सोचने लग जाता है कि $500 से वो क्या-क्या कर सकता है। वो अपने कॉलेज की फीस को दे सकता है, अपने ग्रैंडपा के हॉस्पिटल बिल को भर सकता है, वो जो है एक महीने के लिए उन सभी कामों को छोड़ सकता है सिर्फ एक सेशन लेने से। तो यहाँ पर वो पूछता है किम कि क्या अभी आप देने वाले हैं पैसे? तो वो कहता है कि हाँ मैं तुम्हें देने वाला हूँ। तो यहाँ पर वो सोचता है कि लगता है पिछले वाला जो ट्रीटमेंट था उन्हें पसंद आया, इसलिए वो बोल रहे हैं। यहाँ पर वो दोबारा कंफर्म करता है कि क्या आप मुझे $500 देने वाले हैं सिर्फ एक सेशन के? तो वो कहता है कि हाँ मैं तुम्हें देने वाला हूँ। वो बहुत ही ज़्यादा चौंक जाता है और कहता है कि ठीक है, तो मैं जो हूँ आने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि वो जो है उन सभी कामों से छुटकारा पाना चाहता है, लोग उसे ना मारे वो भी वो चाहता है, इसलिए वो उसे हाँ भर देता है। फिर हम देखते हैं कि किम उसे एक एड्रेस भेजता है जिस एड्रेस पे उसे जाना होता है। वो दरवाजे को खोलता है और यहाँ से निकल जाता है उस एड्रेस पे, जो किम से कहता है थोड़ा जल्दी आना, और जो एक और काम कर रहा होता है जो वो रूम के अंदर एक बेड पे कर रहा होता है किसी और लड़के के साथ। तो तुम समझ जाओ वो रात को बेड पे क्या कर रहा है। मिलते हैं अगले चैप्टर में, तब तक के लिए ओवर एंड आउट।